24 जून को इंदौर पुलिस कंट्रोल रूम परिसर में टीआई हाकम सिंह पवार ने गोली मारकर सुसाइड कर लिया था। सुसाइड से पहले पवार ने कंट्रोल रूम में ही पदस्थ एएसआई ranjanakhande को भी गोली मारी थी। पवार भोपाल के श्यामलाल हिल्स थाने में पदस्थ थे और पैसों के लेन देन और ब्लैकमेलिंग के चलते पूरी घटना हुई। मामले की जांच कर रही एसआईटी ने ranjanakhande सहित चार लोगों पर मामला दर्ज किया। अब पुलिस ने ranjanakhande को उज्जैन से गिरफ्तार कर लिया है।
जैसा कि पूर्व में बताया गया था कि इस पूरे मामले की जांच एसआईटी कर रही है और एसआईटी ने इसमें कुल चार लोगों को आरोपी बनाया था और उन चार में से एक व्यक्ति की गिरफ्तारी हो चुकी थी, एक व्यक्ति उसमें से जीवित नहीं है और बाकी जो शेष दो अन्य आरोपी हैं उनमें से पुलिस ने एक अन्य को आज गिरफ्तार कर लिया है। और उस पूरे मामले में जो तथ्य मिले हैं, जो अलग-अलग बयान हुए हैं परिजनों के और वहाँ पर जो प्रत्यक्षदर्शी हैं, जो साक्ष्य मिले हैं, उनके बारे में पुलिस और उनके बारे में पूछताछ करेगी।
बता दें कि ranjanakhande के अलावा खुद को पवार की तीसरी पत्नी बताने वाली रेशमा शेख नामक महिला को पुलिस पहले ही पकड़ चुकी है, जबकि घटना का चश्मदीद गवाह रहा ranjanakhande के भाई कमलेश खांडे की जलने से कुछ दिनों पहले ही मौत हो चुकी है। मामले में एक अन्य आरोपी व्यापारी फरार है, जिसकी तलाश की जा रही है। पुलिस को पता चला है कि इस व्यापारी गोविंद जायसवाल से भी हाकम सिंह पवार का पैसों को लेकर विवाद रहा है।
उसमें दो आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। दो आरोपियों जिनकी लगभग महत्वपूर्ण भूमिका और मुख्य भूमिका रही है इस पूरे घटनाक्रम के पीछे, उन दोनों गिरफ्तार किया गया है। एक व्यक्ति जिनका नाम गोविंद है, उनको अभी पुलिस तलाश कर रही है।
बहरहाल इस पूरे मामले ने पुलिस की छवि को प्रभावित किया है। फिलहाल एसआईटी मृतक टीआई के मोबाइल तकनीक और वैज्ञानिक तथ्यों के आधार पर जांच आगे बढ़ा रही है। Bureau report, digiana news, Indore.